हाय एवरीवन, फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम संधि चैप्टर के अंतर्गत अयादि संधि के बारे में विस्तृत पूर्वक अध्ययन करेंगे, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं अयादि संधि होता क्या है। ठीक है, तो हम लोग याद रखेंगे, यदि ए, आई, ओ या फिर औ के बाद, आप ध्यान से देखते जाइए, आपको परिभाषा सारा चीज़ याद हो जाएगा। जैसे परिभाषा बताएंगे क्लियर हो जाएगा, और आपको ऐसे नहीं हम सीधे लिख देंगे, समझाते हुए आगे बढ़ेंगे, तो वीडियो को देखते रहिए सिर्फ। तो इसका परिभाषा है, यदि ए, आई, ओ या फिर औ के बाद कोई असमान स्वर आए, कोई असमान स्वर आए, ठीक है, कोई असमान स्वर आए तो याद रखना है ए के स्थान पर आय, ए के स्थान पर आय तथा आय के स्थान पर आय, ओ के स्थान पर अब तथा औ के स्थान पर आब हो जाता है। इसे ही अयादि संधि कहते हैं। ठीक है, यह जो है यन संधि के जैसा ही डिफिनेशन है, फिर से आपको समझाने का प्रयास करते हैं। यदि ए, आई, ओ या फिर औ के बाद कोई भिन्न स्वर रहे या कोई असमान स्वर आए तो ए के स्थान पर, ए के स्थान पर, ए के स्थान पर आय, आय के स्थान पर आय, औ के स्थान पर अब तथा औ के स्थान पर आब हो जाता है। इसे ही अयादि संधि कहते हैं। इसे ही क्या कहते हैं? अयादि संधि। आखिर यह सब जो आय, आय, अब, आप कैसे बना है, आपको चलिए अंदर की ओर लेके चलते हैं, अंदर से समझाने का प्रयास करते हैं। ठीक है, तो देखिए हर्षई या दीर्घई यन संधि में पढ़े हैं। हर्षई या दीर्घई किसमें चेंज होता है? यो हलंत में। किसमें चेंज होता है? यो हलंत में। यह यन संधि में पढ़े हैं। अगर हर्षहु दीर्घहु के बाद अगर वह समान स्वर रहेगा, वह समान स्वर रहता है, तो हर्षहु या दीर्घहु किसमें चेंज होता है? ओ हलंत में। ठीक है, इसको याद रखेंगे हम लोग। अब समझिए आखिर आई कैसे बना है। ठीक है, यही ना है, यहाँ ध्यान से देखिए, ए है, ए है ना, ए में देखिए, ए में ए जो बना है किन किन वर्णों से मिलकर, गुण संधि में हम लोग पढ़े हैं। ए जो बना है किन किन वर्णों से मिलकर, ए जो बना है किन किन वर्णों से मिलकर बना है बताइए तो। ए जो बना है ओ प्लस हर्षही के मेल से, किसके मेल से बना है? ओ प्लस हर्षही के मेल से क्या बना था? ए। यहाँ ध्यान से देखिए, ओ लिख देते हैं, हर्षही या दीर्घही यन संधि, हर्षही दीर्घही के बाद अगर समान स्वर रहता है तो हर्षही दीर्घही किसमें चेंज होता था? यो हलंत में। किसमें? यो हलंत में। तो यहाँ लिख देंगे यो हलंत, तो क्या बन जाएगा? यो हलंत। ठीक है, हर्षही दीर्घही किसमें चेंज होगा? यो हलंत में। तो पूरा क्या बनेगा? आय। तो ए के स्थान पर आय कैसे हुआ है, समझ में आया? आपको अंदर से समझाने का प्रयास किए हैं। उसके बाद देखो यहाँ आय, आय कैसे बना है? ए है ना, ए में देखिए ए जो बना आयकार, आयकार जो बना है किन किन वर्णों से मिलकर बताइए? ओ प्लस ए मिलके, ओ प्लस ए मिलकर क्या बना है? आयकार। तो यहाँ ओ रहने देते हैं। ए में कौन कौन सा वर्ण मिला है? ओ प्लस हर्षई, ओ प्लस हर्षई, या फिर लिख सकते हैं आई भी लिख सकते हैं। ए को क्या लिख सकते हैं? आई भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आई लिख देते हैं। ओ प्लस ओ क्या बनेगा? आ, ओ प्लस ओ आ बनेगा, लास्ट में यो हलंत है, तो क्या बन जाएगा? ए के स्थान पर आय का जो आगमन हुआ, ए का जो आय में बदलता है, कैसे बदलता है वो हम यहाँ करके दिखा दिए हैं कैसे आया है। ए के स्थान पर आय का प्रयोग कैसे होगा, आखिर आय कैसे बना है बता दिए। ठीक है, यह बुक आपके बुक में नहीं दिया हुआ है, आपको अंदर से डीपली से समझा रहे हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए अब है ना ओ, देखो ओ जो बनता है किन किन वर्णों से मिलकर? ओ प्लस हर्षहु, ओ प्लस हर्षहु, तो ओ रहने देते हैं। हर्षहु जो है किसमें चेंज होता है? ओ हलंत में, तो यहाँ ओ हलंत लिख देते हैं, क्या बन जाएगा? अब। तो ओ के स्थान पर अब का प्रयोग होता है किस तरह से, आपको डीपली से बता दिए। ठीक, अब कैसे होगा? अब है औ, औ के स्थान पर, औ के स्थान पर आब, आब हो जाता है अयादि संधि में। तो देखते हैं आप कैसे हुआ है। ठीक है, तो यहाँ ध्यान से देखिए, औ, औ जो मिला है, औ जो है किन किन वर्णों से मिलकर बना है? ओ प्लस ओ प्लस ओ के प्रयोग से, ओ प्लस ओ के प्रयोग से बना है। ठीक है, मिलकर बना है। तो ओ प्लस ओ के बदले क्या लिख सकते हैं? औकार के बदले, तो औकार के बदले लिख सकते हैं अब। क्या लिख सकते हैं? अब। यहाँ देखिए ओ प्लस ओ क्या बनेगा? आ, लास्ट में वो हलंत है तो क्या बन गया? आप। तो औ के स्थान पर आप का जो प्रयोग होता है, कैसे आप आया है पता चला? आपको अंदर से समझाए हैं, ठीक, डीपली के तौर पर पूरी गहराई से समझाए हैं। तो चलिए समझते हैं, आप इसका उदाहरण के माध्यम से आपको समझाते हैं। पहले समझते हैं ए के स्थान पर आय का प्रयोग किस तरह से होता है। जैसे लिखा है नए जोर अनम, जोर के पहले देखिए ए है, उसके बाद भिन्न स्वर है, तो आई में चेंज होगा। सबसे पहले हम इसका वर्ण विच्छेद करते हैं, वर्ण विश्लेषण। नौ हलंत जोड़ ए प्लस ओ प्लस नौ हलंत जोड़ ओ प्लस मो हलंत, ठीक है। यहाँ ध्यान से देखिए, ए के बदले क्या लिखेंगे? आय। क्या लिखेंगे? आय, ठीक है। लेकिन यहाँ देखिए नौ हलंत है ना, नौ हलंत जोड़ ए, तो यहाँ पर क्या आएगा? आय आएगा। लेकिन इस स्वर के साथ ओ के साथ मिलेगा, पूरा यो बनेगा, बनेगा ना। उसके बाद है नम, यही नहीं लास्ट में, तो प्लस नम लिख देते हैं। यहाँ देखिए नौ हलंत जोड़ ओ, नौ हलंत जोड़ ओ मिलेगा, क्या बनेगा? पूरा नौ बनेगा, तो क्या बनेगा? नयनम। क्या बनेगा? नयनम। क्लियर है? तो हम इसको सीधा रूप में लिख देते हैं, नय जोड़ अनम क्या बनेगा? नयनम, नयनम। उसी प्रकार है सय जोड़ अनम, सय जोड़ अनम क्या बनेगा? सैनम। उसके बाद है सय जोड़ अनम, इसी प्रकार क्या बनेगा? सैनम, सैनम। अब अगला प्रयोग समझते हैं, एकार का प्रयोग, ऐ के स्थान पर आय का प्रयोग, आय के स्थान पर आय का प्रयोग। गाय जोड़ा का क्या बनेगा? आई जो का आयकार जो है किसमें चेंज होता है? आय में। आयकार जो है किसमें चेंज होगा? आय में। तो गाय जोड़ा का क्या बनेगा? गायक। क्या बनेगा? गायक। नय जोड़ा का क्या बनेगा? नायक। ठीक है। उसके बाद अगला प्रयोग समझते हैं, ओ के स्थान पर अब का प्रयोग। प जोड़ा ना, अगर ओ के बाद भिन्न स्वर आए तो ओ जो है किसमें चेंज होगा? औ अब में। प जोड़ा ना पवना बनेगा। भव जोड़ा ना क्या बनेगा? भावना। ठीक है। अब अगला प्रयोग समझते हैं, औ के स्थान पर आब का प्रयोग। ठीक है। प जोड़ा का पाव जोड़ा का बनेगा पावका, पावका। पता चल रहा है कैसे हो रहा है। इसको हम अलग अलग करके पहले लिखते हैं। प हलन जोर आओ, प हलन जोर आओ, यही ना। औ का किस में चेंज होगा? आप में, ठीक है। धो हलन जोर आप क्या बन जाएगा? प हलन जोर आप क्या बनेगा? पाव। क्या बनेगा? पाव। लेकिन यहाँ को विसर्ग है तो क्या बनेगा? पावका, पावका। क्या बनेगा? पावका। धो जोरा का क्या बनेगा? धावका, ठीक है। तो अयादि संधि आपने बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट पूर्वक समझ चुके हैं, आपको एक एक करके समझा दिए हैं। और नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे पूर्वरूप संधि क्या होता है, पररूप संधि क्या होता है, प्रकृति भाव संधि क्या होता है। उसके बाद आपका जो स्वर संधि है पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तब अगले संधि में चलेंगे, व्यंजन संधि के बारे में पढ़ेंगे। तो I hope आज का यह वीडियो समझ में आया होगा सारा चीज़, या जो अयादि संधि बताए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।